हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे Rpsc 1st grade gk में और 2nd grade gk में और Reet का topic भारत की प्रमुख राजनीतिक संस्थाएं। इसके बाद आएगा भारत के प्रमुख समाचार पत्र और महत्वपूर्ण पुस्तकें। ये Rpsc 1st grade gk में क्वेश्चन आ चुका है, तो आज हम इसको पढ़ेंगे, भारत की प्रमुख राजनीतिक संस्थाएं, प्रमुख समाचार पत्र और महत्वपूर्ण पुस्तकें। सबसे पहले आती है Asiatic Society of Bengal. Asiatic Society of Bengal राजनीतिक संस्था की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स द्वारा की गई थी। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स द्वारा की गई थी। फिर इसके बाद दूसरी आती है संस्था British Indian Association. British Indian Association संस्था की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में राजा राधाकांत देव और देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा की गई थी। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन नामक संस्था की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में राजा राधाकांत देव और देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा की गई थी। British Indian Association land holder society जिसकी स्थापना अठारह सौ अड़तीस में हुई थी, और बंगाल ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन जिसकी स्थापना अठारह सौ तैंतालीस को हुई थी, इन दोनों को मिलाकर ये ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ इक्यावन में राजा राधाकांत देव और देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित की गई थी। याद रखिएगा, लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ अड़तीस में हुई थी और बंगाल ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ तैंतालीस में हुई थी। इन दोनों को मिलाकर ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी अठारह सौ इक्यावन में राजा राधाकांत देव और देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा। फिर इसके बाद आती है बंबई एसोसिएशन। बंबई एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ बावन में की गई थी। बंबई एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ बावन में की गई थी। फिर इसके बाद आती है मद्रास नेटिव एसोसिएशन। इसकी स्थापना भी अठारह सौ बावन में की गई थी। बंबई एसोसिएशन और मद्रास नेटिव एसोसिएशन की स्थापना भी अठारह सौ बावन में की गई थी। फिर इसके बाद आती है इंडियन एसोसिएशन। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छियासठ में लंदन में दादा भाई नौरोजी द्वारा की गई थी। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छियासठ में लंदन में दादा भाई नौरोजी द्वारा की गई थी। फिर इसके बाद आती है पूना सार्वजनिक सभा। पूना सार्वजनिक सभा, इसकी स्थापना अठारह सौ सड़सठ में महादेव गोविंद रानाडे द्वारा लंदन में की गई थी। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ सड़सठ में महादेव गोविंद रानाडे द्वारा लंदन में की गई थी। फिर इसके बाद आती है इंडियन लीग।
इंडियन लीग की स्थापना 1875 1875 में शिशिर कुमार घोष द्वारा मुंबई में की गई थी। याद रखिएगा, शिशिर कुमार घोष द्वारा मुंबई में 1875 में इंडियन लीग की स्थापना की गई थी। फिर के इसके बाद वापस आती है इंडियन एसोसिएशन। एक तो थी इंडियन एसोसिएशन 1866 1866 में दादा भाई नौरोजी द्वारा लंदन में स्थापित। ये आई वापस इंडियन एसोसिएशन 1870 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा स्थापित। 1870 में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने की थी, जबकि 1866 में दादाभाई नौरोजी ने लंदन में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। फिर इसके बाद आती है मद्रास महाजन सभा। मद्रास महाजन सभा की स्थापना कोलकाता में हुई थी अठारह में और इसका विलय अठारह में कांग्रेस में हो गया। याद रखिएगा, मद्रास महाजन सभा अठारह में कोलकाता में स्थापित हुई थी और इसके बाद कांग्रेस का गठन हुआ और मद्रास महाजन सभा का अठारह में कांग्रेस में विलय हो गया था। अब इसके बाद आती है Bombay presidency association. Bombay presidency association, इसकी स्थापना अठारह में हुई थी, जिसके संस्थापक कौन थे? फिरोज शाह मेहता, के टी तेलोंग और बदरुद्दीन द्वारा बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। अठारह में फिरोज शाह मेहता, के टी तेलोंग और बदरुद्दीन द्वारा बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। फिर इसके बाद आती है संस्था servants of people's society. Servants of people's society की स्थापना लाला लाजपत राय द्वारा की गई थी। ये दो नाम समान है, याद रखिएगा। एक तो आती है सर्वेंट्स ऑफ पीपुल्स सोसाइटी, इसके संस्थापक है लाला लाजपत राय। एक आती है सर्वेंट्स ऑफ India सोसाइटी, ये तो थी पीपुल्स सोसाइटी जो लाला लाजपत राय, और ये है सर्वेंट्स ऑफ India सोसाइटी, ये इसके स्थापक हैं, संस्थापक 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा सर्वेंट्स ऑफ India सोसाइटी की स्थापना की गई, जबकि सर्वेंट्स ऑफ पीपुल सोसाइटी की स्थापना लाला लाजपत राय द्वारा की गई थी। इसके बाद आती है India सोसाइटी, जिसे भारत स्वशासन समिति भी कहते हैं। India सोसाइटी या भारत स्वशासन समिति, जिसके संस्थापक कौन थे? श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा लंदन में स्थापित की गई थी India सोसाइटी। और श्यामजी कृष्ण वर्मा ने वीर सावरकर को पढ़ाई के लिए छात्रवृत्ति उपलब्ध करवाई थी लंदन में, श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। और India सोसाइटी या भारत स्वशासन समिति श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा लंदन में स्थापित की गई थी। फिर इसके बाद आती है अनुशीलन समिति। अनुशीलन समिति पी मित्र द्वारा बंगाल में स्थापित की गई थी। अनुशीलन समिति पी मित्र द्वारा बंगाल में स्थापित की गई थी। फिर इसके बाद आती है गदर पार्टी। इसका क्वेश्चन आया था 2015 की Reet में, आपको अगर आपने दिया हो, सब्जेक्ट सामाजिक हो तो आपको पता है। गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? 1913 में लाला हरदयाल ने सैन फ्रांसिस्को में स्थापित की थी।
गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई थी सैन फ्रांसिस्को में, और लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की थी। फिर इसके बाद आती है Hindustan Republic Association. Hindustan Republic Association, इसकी स्थापना 1924 में हुई थी सचिन सान्याल, सचिंद्र सान्याल और जे चटर्जी द्वारा हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना 1924 में की गई थी। और इसके बाद 1928 में चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में इसका नाम क्या कर दिया गया था? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन कर दिया गया। 1924 में तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन हुआ सचिंद्र सान्याल और जय चटर्जी द्वारा, और 1928 में चार साल बाद चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में इसके बीच में क्या लग गया? Socialist, Hindustan socialist republic association कर दिया गया। फिर इसके बाद आती है हिंदू महासभा। हिंदू महासभा का गठन हुआ था 1915 में मदन मोहन मालवीय द्वारा। हिंदू महासभा का गठन 1915 में हुआ था मदन मोहन मालवीय द्वारा। फिर इसके बाद आती है अभिनव भारत। अभिनव भारत 1904 में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा पुणे में स्थापित की गई थी। अभिनव भारत संस्था 1904 में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा पुणे में स्थापित की गई थी और हिंदू महासभा 1915 में मदन मोहन मालवीय द्वारा स्थापित की गई थी। फिर इसके बाद आती है यूनाइटेड इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन। ये अपन अधिवेशन में पढ़ चुके हैं, कांग्रेस के अधिवेशन में। यूनाइटेड इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन की स्थापना सर सैयद अहमद खां द्वारा की गई थी 1888 में। यूनाइटेड इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन की स्थापना 1888 में सर सैयद अहमद खां द्वारा की गई थी। फिर इसके बाद आती है Mohammed Anglo Oriental Defence Association. Mohammed Anglo Oriental Defence Association की स्थापना अठारह सौ तिरानवे में सर सैयद अहमद खां द्वारा ही की गई थी। एक तो थी यूनाइटेड इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन अठारह सौ अट्ठासी में सैयद अहमद खां द्वारा। फिर इसके बाद आती है Mohammed Anglo Oriental Defence Association, जिसकी स्थापना भी सर सैयद अहमद खां द्वारा अठारह सौ तिरानवे में की गई थी। फिर इसके बाद आती है Indian Liberal Federation. Indian Liberal Federation की स्थापना 1918 में सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा की गई थी। याद रखिएगा, इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना 1918 में सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा की गई थी। फिर इसके बाद आती है Indian Independence League, Azad Hind Fauj की स्थापना रास बिहारी बोस ने जापान में स्थापित की और इस लीग ने, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ने आजाद हिंद फौज का गठन किया। ये अपन पढ़ चुके हैं भारत के महत्वपूर्ण नेताओं में। तो आजाद हिंद फौज का गठन किया था इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ने और इसका गठन किया था रास बिहारी बोस ने जापान में। और इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना 1918 में सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने की थी। अब आते हैं भारत के प्रमुख समाचार पत्र।
पहला समाचार पत्र आता है बंगाल गजट, जो कि 1780 में जेम्स ऑगस्टस हिक्की द्वारा प्रकाशित किया गया था। बंगाल गजट भारत का पहला समाचार पत्र है जो कि 1780 में जेम्स ऑगस्टस हिक्की द्वारा प्रकाशित किया गया था और यह भारत का पहला समाचार पत्र था। ऑगस्टस जो है ये भारत में पत्रकारिता के अग्रदूत कहे जाते हैं, क्योंकि सबसे पहले भारत में समाचार पत्र का प्रकाशन इन्हीं ने किया था बंगाल गजट नाम से, जो कि 1780 में प्रकाशित हुआ था। अब आते हैं दूसरा अमृत बाजार पत्रिका। ये अमृत बाजार पत्रिका बंगाली समाचार पत्र था जो कि मोतीलाल घोष द्वारा प्रकाशित किया गया था। अमृत बाजार पत्रिका बंगाली समाचार पत्र था जो कि मोतीलाल घोष द्वारा प्रकाशित किया गया था। फिर आता है तीसरा समाचार पत्र हिंदू पेट्रियट। हिंदू पेट्रियट कृष्णदास पाल द्वारा प्रकाशित किया गया था। हिंदू पेट्रियट कृष्णदास पाल द्वारा प्रकाशित किया गया था। फिर इसके बाद आता है संवाद कौमुदी। ये बंगला में प्रकाशित और मिरातुल अखबार नामक समाचार पत्र फारसी में राजा राममोहन द्वारा प्रकाशित किया गया था। हिंदू पेट्रियट तो कृष्णदास पाल द्वारा और संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार राजा राममोहन राय द्वारा प्रकाशित किए गए थे, जिसमें संवाद कौमुदी की भाषा थी बंगला और मिरातुल अखबार की भाषा थी फारसी। फिर इसके बाद आता है ईस्ट इंडियन समाचार पत्र हेनरी विवियन डेराजियो द्वारा प्रकाशित किया गया था। ईस्ट इंडियन समाचार पत्र हेनरी विवियन डेराजियो द्वारा प्रकाशित किया गया था। इसके बाद आता है हिंदू नामक समाचार पत्र सुब्रमण्यम अय्यर द्वारा प्रकाशित किया गया था। हिंदू नामक समाचार पत्र सुब्रमण्यम अय्यर द्वारा प्रकाशित किया गया था। इसके बाद आता है कॉमनवेल और न्यू India, एनी बिसेंट द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र है कॉमनवेल और न्यू India. इसके बाद आता है प्रताप, ये सभी जानते हैं गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा कानपुर से प्रकाशित किया गया था प्रताप, जिसके माध्यम से बिजोलिया किसान आंदोलन को सर्वव्यापी बनाया गया था प्रताप नामक समाचार पत्र से, जिसके संपादक कौन थे? गणेश शंकर विद्यार्थी, ये कानपुर से प्रकाशित होता था। फिर इसके बाद आता है गदर। गदर समाचार पत्र लाला हरदयाल की गदर पार्टी द्वारा सैन फ्रांसिस्को से प्रकाशित किया जाता था। यह आपको बताया था अभी, गदर लाला हरदयाल की गदर पार्टी द्वारा सैन फ्रांसिस्को से प्रकाशित किया जाता था। फिर आता है मराठी और केसर केसरी, ये दोनों समाचार पत्र बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रकाशित किए जाते थे, जिसमें मराठी तो था अंग्रेजी में और केसरी था मराठी में। याद रखिएगा, मराठी समाचार पत्र तो था अंग्रेजी में और केसरी था मराठी में, बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रकाशित किया जाता था। और महाराष्ट्र में गणपति उत्सव का प्रारंभ भी बाल गंगाधर तिलक द्वारा किया गया था। फिर आता है पंजाबी वंदे मातरम और यंग India तथा द पीपुल नामक समाचार पत्र किसके द्वारा प्रकाशित थे? लाला लाजपत राय द्वारा प्रकाशित किए जाते थे। Punjabi Vande Mataram, young India Gandhi ji ने भी लिखी थी और द पीपुल लाला लाजपत राय द्वारा लिखी गई थी। याद रखिएगा आप, Punjabi Vande Mataram, young India तथा द पीपुल लाला लाजपत राय द्वारा लिखी गई थी। फिर आता है इंडिपेंडेंस, ये अंग्रेजी में मोतीलाल नेहरू द्वारा संपादित समाचार पत्र था इंडिपेंडेंस। फिर इसके बाद आता है हिंदुस्तान टाइम्स, ये इंग्लिश में था, इसके संपादक थे या प्रकाशन किया था इसका के एम पाणिक्कर ने। हिंदुस्तान टाइम्स इंग्लिश भाषा में आता था, के एम पाणिक्कर द्वारा प्रकाशित। फिर आता है अल हिलाल। अल हिलाल मौलाना अब्दुल कलाम आजाद द्वारा 1912 में कोलकाता से प्रकाशित किया जाता था। अल हिलाल नामक समाचार पत्र मौलाना अबुल कलाम आजाद द्वारा 1912 में कोलकाता से प्रकाशित किया गया था। फिर आता है राप्त गोप्तार, ये इंपॉर्टेंट समाचार पत्र है, याद रखिएगा। राप्त गोप्तार समाचार पत्र जो था वो अठारह सौ इक्यावन में मुंबई से दादा भाई नौरोजी और फरदोनजी द्वारा प्रकाशित किया जाता था। राप्त गोप्तार नामक समाचार पत्र अठारह सौ इक्यावन में मुंबई से दादा भाई नौरोजी और फरदोनजी द्वारा प्रकाशित किया जाता था। फिर इसके बाद आता है सोम प्रकाश, ये अठारह सौ उनसाठ में ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा प्रकाशित किया जाता था। सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र अठारह सौ उनसाठ में ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा प्रकाशित किया जाता था। फिर आता है हरिजन, ये महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित था। अब आती है महत्वपूर्ण पुस्तकें कौन कौन सी हैं। पहली आती है unhappy India will to freedom, ये लिखी है लाला लाजपत राय ने, unhappy India will to freedom. फिर इसके बाद आती है ग्लिम्सेज ऑफ world history, ये लिखी है जवाहरलाल नेहरू ने। Unhappy India will to freedom तो लिखी है लाला लाजपत राय ने। ग्लिम्सेज ऑफ world history ये लिखी है जवाहरलाल नेहरू ने। फिर आती है the Indian war of independence, ये सब जानते हैं, वी डी सावरकर की पुस्तक है the Indian war of independence V D Savarkar. फिर इसके बाद आती है इंडियन अनरेस्ट। इंडियन अनरेस्ट पुस्तक लिखी है वेलेंटाइन सिरोल ने। इंडियन अनरेस्ट पुस्तक किसने लिखी है? वेलेंटाइन सिरोल ने। फिर इसके बाद आती है the way of Indian life, ये लिखी है सिस्टर निवेदिता ने, the way of Indian life. फिर आती है प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस, ये 1820 में राजा राममोहन राय द्वारा लिखी गई थी प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस, और the way of Indian life लिखी है सिस्टर निवेदिता ने। फिर इसके बाद आती है poverty and un British rule in India, ये लिखी है दादा भाई नौरोजी ने, poverty and un British rule in India. फिर इसके बाद आती है Indian from Curzon to Nehru and after golden 300 threshold, ये लिखी है सरोजिनी नायडू ने। Indian from Curzon to Nehru and after golden threshold, ये लिखी है सरोजिनी नायडू ने। फिर इसके बाद आती है an idealistic view of life, ये लिखी है एस राधाकृष्णन ने, सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने पुस्तक लिखी थी an idealistic view of life. अब आती है कॉन्क्वेस्ट ऑफ सेल्फ, ये लिखी है महात्मा गांधी ने। कॉन्क्वेस्ट ऑफ सेल्फ नामक पुस्तक लिखी है महात्मा गांधी ने।
फिर इसके बाद आती है एसे ऑन इंडियन इकोनॉमिक्स, ये लिखी है महादेव गोविंद रानाडे ने। एसेज ऑन इंडियन इकोनॉमिक्स ये पुस्तक लिखी है महादेव गोविंद रानाडे ने। फिर इसके बाद आती है the native state of India, ये लिखी है सर ली वॉर्नर ने। The native state of India पुस्तक लिखी है सर ली वॉर्नर ने। फिर आती है लिविंग इन हीरो, ये लिखी है डीपी मिश्र द्वारा, लिविंग इन हीरो पुस्तक लिखी गई है। Unhappy India will to freedom Lala Lajpat Rai, glimpses of world history Jawaharlal Nehru, Indian war of independence V D Savarkar, Indian unrest Valentine Chirol, the way of Indian life sister Nivedita, precept of Jesus Raja Ram Mohan Roy 1820 में, poverty and un British rule in India Dadabhai Naoroji, India from Curzon to Nehru and after golden threshold Sarojini Naidu, an idealistic view of life Radhakrishnan, conquest of self Mahatma Gandhi, essay on Indian economics Mahadev Govind Ranade, the native state of India sir Lee Warner और लिविंग इन हीरो डीपी मिश्र द्वारा। यह आपका topic हुआ कंप्लीट। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे Rajasthan की राजनीतिक संस्थाएं, जिसमें से Rpsc 1st grade 2016 में क्वेश्चन आया हुआ है पत्र पत्रिकाओं में से, और इसके बाद आती है ये Rajasthan की राजनीतिक संस्थाएं। ये अपन अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो पढ़ते रहिए आप अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।